Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर का हलवा। ठंडियाँ आ गई हैं और ठंडियों में गाजर का हलवा किसे नहीं पसंद है, लेकिन गाजर का हलवा बनाने के लिए सबसे बड़ी झंझट हमें लगती है गाजर को घिसना। तो चलिए आज मैंने उस झंझट को ही ख़त्म कर दिया है। आज हम बिना घिसे गाजर का हलवा बनाएंगे। तो चलिए चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। ये मैंने आधा किलो गाजर लिया हुआ है जिसको मैंने टुकड़ों में काट लिया है। आप चाहे तो इसे बड़े टुकड़े में रखिए या छोटे टुकड़े में रखिए। ये देखिए मैंने इतने बड़े बड़े टुकड़े रखे हैं। अभी चलते हैं हम गैस की तरफ। गैस ऑन करके मैंने पैन ले लिया है। पैन में गाजर को डाला। अब इसमें ऐड करेंगे हम 1 कप ऑफ मिल्क और इसको ढककर हम पकने देते हैं। दोस्तों ये गाजर अभी हमारी 10 मिनट में पककर रेडी हो जाएगी। बीच में एक दो बार गाजर को चेक कर लें कि आपकी गाजर पक गई है या नहीं। देखिए अभी दूध हमारा बॉईल हो रहा था, इसको मैं चारों तरफ से चला देती हूँ और फिर से ढक देती हूँ। जब तक हमारी गाजर पक रही है तब तक हम ड्राई फ्रूट्स वगैरह काट लेते हैं और गाजर को पकने देते हैं। 10 मिनट हो गए हैं। मैं एक बार फिर से गाजर को चेक करती हूँ। देखिए हमारा दूध काफ़ी ज़्यादा जल चुका है। अब इसको हम साइड से अच्छे से चला लेते हैं। ये दूध ही हमारा खोए का काम करेगा, इसमें हमें खोया डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप डालना चाहते हैं तो आप अलग से भी खोया इसमें डाल सकते हैं। गाजर को कट करके मैंने देखा, मैंने स्पैचुला से कट किया, वो कट हो गया। अभी मैं एक बार नाइफ से कट करती हूँ। देखिए नाइफ से कट किया, गाजर इजीली कट रहा है। इसका मतलब गाजर हमारे पक चुके हैं। चलिए अब एक मैशर की मदद से हम इसको मैश कर लेते हैं। ये हमने पूरी गाजर मैश कर ली है। दूध भी हमारा देखिए उसमें मिक्स हो गया है। अब हम दूध को जला लेते हैं। ऑलमोस्ट सारा दूध हमारा जल चुका है।
गाजर को हम अच्छे से चलाते हुए, ये देखिए हमारा दूध जल चुका है सारा। अब इसमें हम ऐड करते हैं 1.5 चम्मच देसी घी, इलायची पाउडर और जो आपने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्जी के हिसाब से ले सकते हैं, आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप वो डाल लीजिए। अब देसी घी, ड्राई फ्रूट्स, इन सबको हम बहुत अच्छे से गाजर में मिक्स कर लेते हैं। देसी घी डालते ही पैन से सारा गाजर अलग हो गया। अब इसमें ऐड करते हैं हम शुगर। शुगर चीनी हमने आधी कप ली हुई है। चलिए अब चीनी को हम अच्छे से इसमें मिक्स करते हैं। दोस्तों जब आप चीनी डालेंगे तो गाजर थोड़ा सा लूज हो जाएगा, फिर हम उसको हाई फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। gajar ka halwa हमारा ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब आप इसे एक बाउल में या प्लेट में गरम-गरम अपने मेहमानों को सर्व कीजिए और ठंडियों में कम टाइम में बनने वाले गाजर के हलवे को एंजॉय कीजिए। देखिए हमारा gajar ka halwa 15 मिनट में बनकर रेडी हो गया ना। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you so much.